हेलो फ्रेंड्स, हमारी इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Ancient Indian History में इंस्क्रिप्शन के बारे में। ये UPSC की एक हमारी Complete Course की सीरीज चल रही है। अगर आपने अभी तक हमारा वीडियो नहीं देखा हो तो हम आपको बता दें। और इस सीरीज में हम Ancient Indian History को पूरा कवर करने वाले हैं, फिर मिडिवल को कवर करेंगे, फिर मॉडर्न को कवर करेंगे, फिर हम लोग कल्चर को कवर करेंगे। उसके बाद हम लोग आने वाले समय में का आने वाले समय में हम लोग मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री को भी कवर करेंगे और, और प्रीलिम्स और मेंस के पर्सपेक्टिव से हम फ्री कोर्स कंप्लीटली आपको दे रहे हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। तो देखिए, हमने जो फर्स्ट जो इसका पार्ट वन है और पार्ट टू है, जो पार्ट वन और पार्ट टू है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो हम इस चैप्टर टू का जो हम बता रहे थे, ये चैप्टर टू है इस पार्ट का, जिसका जिसका जो चैप्टर है जिसका नाम है importance of ancient Indian history. तो इसके बारे में हम, हमने क्या क्या अभी तक सीखा हम आपको बता देते हैं। इसमें हमने ये सीखा कि ये कि बताता था हमें कि किस तरह से उस समय में एग्रीकल्चर और कल्चर डेवलप हुआ था, चक्रवर्ती सम्राट क्या आ, कौन कहलाते थे, मटेरियल कौन कौन से थे उस समय लोग यूज करते थे। और फिर हम पार्ट टू में हमने पार्ट टू में हमने समझाया था आपको कि किस तरह से Coins का क्या यूज था उस समय, Coins का क्या उसमें रेलेवेंस था वो। अब हम जो ये पार्ट थ्री लेके आए हैं इसमें हम आपको बताएंगे Inscriptions के बारे में कि इंस्क्रिप्शन होते क्या। देखिए, ये जैसे शिलालेख आपको दिख रहा है, एक ये जो दिख रहा है आपको, ये एक शिलालेख है। कैसे होता क्या था कि पहले के जो राजा होते थे वो पत्थरों पे, इस कॉपर की प्लेट्स पे या बाकी जगहों पे वो इस तरह की चीजें अंकित कर देते थे, लिखवा देते थे, उस पर खुदवा देते थे, जिससे गुदवा देते थे, जिससे कि वो चीजें उसमें पूरी तरीके से जुड़ जाती थी और उससे ये लंबे समय तक टिकती थी, जो कि आज भी हजारों सालों की पुरानी जो आ, मान के चलिए हजार कई हजार साल पुराने पहले जो जो चीजें खुदवाई गई हैं आज भी पत्थरों पे, वो आज भी हमें बताती हैं पुराने समय के लोगों के बारे में। तो ये इसका सबसे बड़ा एक प्लस पॉइंट था। अब चलिए अब देखते हैं, अब इंस्क्रिप्शन के बारे में हम लोग डीप में पढ़ेंगे इस वीडियो में, क्या होता है इंस्क्रिप्शन, किस और क्या क्या ऐसे चीजें हमें देखने को मिली हैं आगे, वो हम सब डिस्कस करेंगे डिटेल में। देखिए, ये हमारा नंबर है, इस पर अगर आप व्हाट्सअप हमें करके व्हाट्सअप कर देते तो आपको इस पर हम अपना नंबर जो है, इस पर अगर आप नंबर से हमें हाई भी लिख के भेज देते हैं तो हम उस पर आपको अपनी वीडियो, कोई भी नई वीडियो का लिंक भेज देंगे, जिससे आप उस वीडियो को मिस नहीं करेंगे। और फेसबुक पे जाके आप RichGuy पे जाके आप हमारे चैनल आप हमें फॉलो कर लीजिएगा, जिससे कि हम नए नए प्रोडक्ट वहाँ डालते हैं। कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर करना हो आप जाके सीधे, या तो इस पर आप हमसे कोई प्रोडक्ट मांग लीजिएगा, इसमें हमारे एग्जीक्यूटिव बैठे रहते हैं जो आपको दिखा देंगे कि कौन कौन से प्रोडक्ट उनके पास है, shirt, pant, T shirt, jeans कुछ भी हुआ। और ये फेसबुक का हमारा हैंडल है, जिसमें जाके आप देख सकते हैं कि कौन कौन से प्रोडक्ट हम ऑर्डर करते हैं। और हमें फॉलो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि वीडियो की लिंक, वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। ठीक है, सब्सक्राइब करना बहुत ही मस्ट है, कर लीजिएगा। और प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके भी एक बार देख लीजिएगा कि हम लोग किस किस चीज़ों की प्लेलिस्ट आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। अब चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ये इस तरह का कुछ इंस्क्रिप्शन है। मान लीजिए जैसे एक होता क्या था कि पहले के जो राजा महाराजा होते थे, जब कोई भी युद्ध लड़ते थे या कोई भी उनकी एक अचीवमेंट होती थी तो उसको दिखाने के लिए वो कहीं ना कहीं उसको लिख दिया करते थे। तो पहले उतने कागज और कलम तो थे नहीं, कागज कलम का प्रचलन तो जब चाइना में हुआ वो भी फिफ्टीन हंड्रेड आफ्टर डिकेड में, तो उसके बाद जो उस उससे पहले लोग क्या करते थे, इस तरह की चीज़ों का यूज़ करते थे। जैसे पहले लोग पत्तों पर लिखते थे, तो वो चीज़ें ज़्यादा पत्थरों पर लिखी हुई चीज़ ज़्यादा देर तक रहती नहीं थी, तो इसलिए लोग क्या करते थे, इस तरह के कुछ इंस्क्रिप्शन का प्रयोग करते थे। और देखिए एक बात और बता दें, जो हमने पार्ट टू आपको पढ़ाया था उसमें Coins के बारे में बताया था। तो देखिए लेकिन ये जो ये जो Inscriptions होते हैं ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये Coins से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Coins इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन Coins से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंस्क्रिप्शन है हमारे शिलालेख। इंस्क्रिप्शन को हिंदी में शिलालेख कहते हैं, ये शिलालेख है। और देखिए, और इसके साथ ही साथ हम आपको इंग्लिश की भी दो चीज़ें और बता दें जो आपको इंग्लिश के पेपर में, आपको इंग्लिश लैंग्वेज के पेपर में भी काम आएंगी। देखिए Epigraphy, Epigraphy होती है Study of Inscription. अगर जो इसको पढ़ना, इस तरह के इंस्क्रिप्शन को पढ़ने को हम Epigraphy कहते हैं। और Palaeography, Palaeography क्या होती है? Palaeography होती है कि हम अगर कोई भी बहुत पुरानी राइटिंग जो उस समय लिखी गई होगी, जो इंस्क्रिप्शन में यूज की गई है, और बाकी के ओल्ड Records पे, जब मतलब जैसे ओल्डेस्ट जितने Records होते हैं उस पर जो चीज़ें लिखी गई हैं उसे हम अक्सर जब हम पढ़ते हैं तो उसे हम Palaeography कहते हैं। तो उसे स्टडी करते हैं। देखिए अगर नॉर्मल हम इंस्क्रिप्शन रीड कर रहे हैं तो उसको कहेंगे Epigraphy, लेकिन Palaeography का मतलब बहुत पुरानी प्राचीन एकदम पत्थरों पे लिखी हुई चीज़ों को अगर हम बहुत ज़्यादा स्टडी करते हैं, बहुत ओल्ड Records होते हैं, तो उसको हम लोग Palaeography की श्रेणी में लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ और हम आपको बताना चाहेंगे कि जो ये जितने भी ये Inscriptions होते थे वो अक्सर क्या होता था कि उसको जैसे Stone पे, पत्थरों पे लिख दिया जाता था, कहाँ कहाँ लिखा जाता था ये हम आपको बताते हैं। तो ये pillars पे लिखा जाता था, रॉक्स पे लिखा जाता था, Copper Plates उन पे लिखा जाता था, टेम्पल मंदिरों की जो दीवार होती थी उन पर लिखा जाता था, उनके ईंटें जो होती थी उनमें उस पर लिख दिया जाता था। जैसे आज भी अगर आप देखेंगे तो ईंटों पे कोई ना कोई, जैसे मान लीजिए टाटा का कोई ईंटा है तो उसमें ऐसे इस तरह से टाटा लिखा रहता है, तो उस तरह से इसी टाइप की चीज़ों को लोग प्रयोग करते थे। और Images भी होते थे कई बार, जैसे कि शिवलिंग हुआ या इस टाइप की चीज़ों को ना कुछ चीज़ें बनी रहती थी। अब देखिए जो सबसे पुराने समय के इंस्क्रिप्शन तो थे वो Stone पे रिकॉर्ड किए गए थे, लेकिन जो बाद के जितने भी जितने भी चीज़ें हुई, जितने भी इंस्क्रिप्शन बनाए गए वो Christian Era में, वो कॉपर प्लेट पे बनाए गए, कॉपर Copper Plates पे बनाए गए और इसी पर इसी पर्पस के लिए। लेकिन जो Stone होते थे, लेकिन फिर भी Stone का जो प्रयोग होता था, Stone पे जितना जितनी अच्छी तरीके से चीज़ें लंबे समय तक टिकी रहती थी, वो उसका देखा गया है साउथ इंडिया में। साउथ इंडिया में इसका लंबे समय तक प्रचलन रहा है। अब देखिए जो सिक्के होते थे, सिक्कों की ही तरह ही क्या होता था कि जो जितने Inscriptions होते थे वो भी प्रिजर्व करके रखे जाते थे, कहाँ पे? म्यूजियम में। और उस म्यूजियम में भी ज़्यादातर पाए गए हैं, ज़्यादातर जो पाए जाते हैं वो ऑफिस, जो चीफ एपिग्राफिस्ट, एपिग्राफिस्ट का जो ऑफिस होता है वो होता है Mysore में। एपिग्राफिस्ट मैंने बताया था कि जो लोग स्टडी करते हैं इस तरह के स्क्रिप्ट, इस पर लिखा क्या है एक्चुअल में, तो उसका एक ऑफिस होता है चीफ, तो उसके चीफ का एपिग्राफिस्ट का जो ऑफिस होता है, और जो लोग इसको स्टडी करते हैं उसे एपिग्राफिस्ट कहते हैं। जैसे Study of Inscription को Epigraphy कहते हैं, और जो इसको स्टडी कर रहा है उसे एपिग्राफिस्ट कहते हैं। ये Mysore में होता है। तो अब जो है आगे हम देखते हैं इस वीडियो में।
देखिए जो सबसे पुराने समय के इंस्क्रिप्शन थे 300 बीसी में, वो प्राकृत में लिखे गए थे, और जो 200 आफ्टर डिकेड के में जो इंस्क्रिप्शन लिखे गए थे वो संस्कृत में लिखे गए थे। नाइन्थ और टेंथ सेंचुरी में, यानी nine hundred ten hundred after decade में आ, ये लिखा, ये वन थाउजेंड आफ्टर डिकेड में ये लिखा गया था रीजनल लैंग्वेजेस में। रीजनल लैंग्वेज मतलब कि जैसे तमिलनाडु में तमिल, तमिलनाडु में है तो तमिल में लिख दिया गया, और इसी तरह से कहीं मलयाली, केरल में मलयाली में लिख दिया गया, इस तरह से चीज़ों को यूज करते थे लोग। अब देखिए ये जो प्राकृत लैंग्वेज है इसकी ज़्यादातर बुद्ध, अशोका वगैरह ने इसका बुद्ध, बुद्ध वगैरह की मूर्ति, बुद्ध वगैरह के से रिलेटेड बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए जितनी चीज़ें थी उसमें ज़्यादातर इसका प्रयोग किया। इसका प्रयोग इन्होंने, इन्होंने ही सबसे ज़्यादा किया था। और इसके साथ ही साथ हम आपको ये भी बता दें कि जो ज़्यादातर इंस्क्रिप्शन मोस्ट पाए गए हैं वो मौर्य, मौर्य एम्पायर में पाए गए हैं। देखिए जब भी आपसे एग्जाम में कभी क्वेश्चन पूछ लेता है कि ज़्यादातर इंस्क्रिप्शन जो होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं, जितने भी हिस्ट्रीज वगैरह के कहाँ पे इंस्क्रिप्शन को, इंस्क्रिप्शन से, इंस्क्रिप्शन का मतलब शिलालेख है, तो शिलालेख के जितने भी कहाँ कहाँ चीज़ें पाई जाती हैं तो वो मौर्य एम्पायर में पाई जाती हैं। तो अगर कहीं पूछे कि कोई भी आपको नाम दे दे और उसमें पूछ दे कि ये किस साम्राज्य के समय थे, गुप्त साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य या ऐसा कुछ, तो आप मौर्य पे मारिएगा आंसर, क्योंकि यही मोस्टली सही होता है। मतलब 99% केसेस में आंसर आपका सही होगा, 1% रॉन्ग भी हो सकता है लेकिन 99% सही होता है। अब पोस्ट मौर्य, जो मौर्य के बाद का जो समय था और गुप्तों गुप्त काल का जो समय था, वो उस, उस समय जो एक सीरीज ऑफ कलेक्शन, जैसे कि जब, जब आप कोई चीज, जैसे मान लीजिए कुछ शिलालेख पे आपने एक कुछ, कुछ घटना के बारे में लिखा, मान लीजिए कोई घटना वन हुई उसके बारे में लिखा, फिर अगला शिलालेख आपने बनाया उसमें कुछ नए घटना के बारे में आपने लिखा, फिर उसके बाद अगला शिलालेख बनाया उसमें आपने अगले कुछ घटना के बारे में लिखा, तो इस तरह से एक सीरीज बन गई वन टू थ्री की। तो इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता था कॉर्पस इंस्क्रिप्शियम इंडिकेरम। कॉर्पस इंस्क्रिप्शन इंडिकेरम। इसको इसको इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ये सिंपल सा एग्जाम में कहीं कहीं ये इस तरह क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, या इसको आप लिख के एग्जामिनर को इंप्रेस कर सकते हैं, बस इस, इसीलिए मैंने इस लाइन को इसमें जोड़ा है। तो ये सारी चीजें थी। अब देखिए, अब जो ये चीजें हैं, लेकिन देखिए गुप्ता के समय की जितनी भी मैक्सिमम जो जितनी सीरीज थी, जो इंस्क्रिप्शन की सीरीज थी, वो बहुत ही कम ही अभी प्रेजेंट के समय में देखा जाए तो बहुत कम है अभी जो बची हुई हैं। अब देखिए ये जो इस ये जो आपको इंस्क्रिप्शन दिख रहा है, ये जो साउथ इंडिया में, अगर साउथ इंडिया में आप देखेंगे तो कम से कम पचास से ऐसे इंस्क्रिप्शन हैं जो अभी भी पब्लिश होने को पब्लिश नहीं हुए हैं साउथ इंडिया में ये चीज़ है। और ये जो अभी आपको दिख रहा है सामने, जैसे इस तरह की चीज़ें जो आपको दिख रही हैं, ये है, ये मोस्टली ये सारी चीज़ें हड़प्पा की इंस्क्रिप्शन की हैं जो कि अभी भी इनको पढ़ा नहीं जा सका। जैसे ये क्या है नहीं पता, पता नहीं, ये क्या नहीं पता, ये क्या नहीं पता, अभी कुछ इसके इस, ये चीज़ें दिख रही हड़प्पा के समय में पाई गई हैं, तो इसके बारे में अभी हमें कुछ भी चीज़ें नहीं पता है। और देखिए, और अशोका के इंस्क्रिप्शन की बात करते हैं। देखिए अशोका के इंस्क्रिप्शन में सबसे बड़ी चीज़ ये थी अशोका के इंस्क्रिप्शन में कि जो ये होती थी ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखी रहती थी, मोस्टली ब्राह्मी स्क्रिप्ट में है, और बाकी कुछ खरोष्ठी स्क्रिप्ट में भी है। अब देखिए इन दोनों में अंतर क्या था। देखो जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट थी उसमें जैसे ये है ब्राह्मी स्क्रिप्ट, ये आपको ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट है, तो ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट का रखा ये खासियत क्या थी, ये लेफ्ट से राइट की तरफ लिखी जाती थी, लेफ्ट से राइट। जैसे नॉर्मली हम लोग लिखते हैं तो एक तरह से ब्राह्मी, ब्राह्मी स्क्रिप्ट ही कहा जाएगा। फिर लेकिन कुछ ऐसी भी थी जो खरोष्ठी स्क्रिप्ट में। खरोष्ठी का मतलब क्या है, जैसे ये एक खरोष्ठी स्क्रिप्ट है, इसको लिखा गया है राइट टू लेफ्ट। तो ये हम लोग जैसे लिखते हैं प्रेजेंट में वो एकदम बिल्कुल उसके अपोजिट, हम लोग लिखते हैं लेफ्ट से राइट और ये है right to left Kharosthi script. तो ये दोनों में अंतर था, ये कभी आप पूछ देता है एग्जाम में तो उसको याद रखिएगा। और इसके साथ ही साथ देखिए जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट थी, जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट थी वो अब ज़्यादातर जो ग्रीक्स होते थे पहले, ग्रीक रोमन एम्पायर वगैरह, वहां पे ये ज़्यादातर प्रयोग होती थी। अरब कंट्रीज में भी ब्राह्मी स्क्रिप्ट का काफ़ी प्रयोग था। और ये उस समय जितने भी जो पर्सन होते थे जो कि ये स्क्रिप्ट्स को जानते थे, उनको अशोका, अशोका INSCRIPTIONS के समय उन्हें अच्छी तरीके से अशोक, अशोका एम्पायर में उनको काम मिल जाता था, जिससे अच्छे पैसे कमाते, जैसे कभी ट्रेवल तक घूमते रहते थे तो वो, वो भी इस तरह की चीज़ों की, को, की खोज करते रहते थे। और इस तरह के स्क्रिप्ट में उन्हें, INSCRIPTIONS में उन्हें काफ़ी हद तक उन्हें बहुत काम मिला है। मौर्य, मौर्य एम्पायर में वो काफ़ी भरे पड़े थे। अफगानिस्तान और और देखिए अब ये अफगानिस्तान से भी आते थे और उसमें क्या हुआ था, अफगानिस्तान में ब्राह्मी, ब्राह्मी जो ये स्क्रिप्ट था वो कंटिन्यू था, और जब तक गुप्ता एम्पायर खत्म नहीं हुआ था, देखिए मौर्य एम्पायर तो चला गया, उसके बाद जब गुप्ता एम्पायर आया तब तक, जब तक गुप्ता एम्पायर चलता रहा तब तक ये अफगानिस्तान में ये स्क्रिप्ट काफी पसंद की गई। तो ये हो गया ब्राह्मी स्क्रिप्ट के बारे में हमने आपको बताया। तो इसी खरोष्ठी स्क्रिप्ट भी सेम इसी तरह थी, लेकिन खरोष्ठी स्क्रिप्ट का सही था राइट टू लेफ्ट, या तो मौर्य एम्पायर के समय, अशोका के समय इसको बहुत ज्यादा देखा गया है और इसका उसके बाद में बहुत ज्यादा प्रश्न इसके बारे में पता नहीं है लोगों को, जो पता था वो अभी भी हिस्टोरियन होते हैं, जैसे किसी किसी बात पर उन पर मतभेद होता है वो चीज को नहीं मानते हैं, तो उस तरह की चीजें। जब ब्राह्मी स्क्रिप्ट के मामले में एकदम श्योर, लेकिन खरोष्ठी स्क्रिप्ट के मामले में चीजें उस तरह से नहीं है। तो आपसे बस इतना याद रखिए कि राइट टू लेफ्ट, इससे ज्यादा आपसे पूछा नहीं जाएगा। देखिए थ्री हंड्रेड बीसी में क्या हुआ कि जो पच्चीस सौ बीसी में जितने भी जो हड़प्पन इस टाइप के जितने भी सील्स थी वो पच्चीस सौ बीसी के समय में हड़प्पा सील में पाई गई थी, इन्हें अभी भी समझा नहीं जा चुका है, नहीं जा पाया है। अब थ्री हंड्रेड बीसी में अशोका पिलर की, की ये जो दिख रही है आपको, ये एक अशोका, अशोका पिलर का INSCRIPTION है और इसे बन, ये फाउंड किया गया था किसके द्वारा, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा मेरठ में इसे फाउंड किया गया था। ठीक है, फाउंड किया गया मतलब इनके द्वारा ये पाया गया था, मतलब इन्होंने किया, ऐसा कुछ नहीं था कि ये इन्होंने इसे बनाया, ऐसा कुछ नहीं है, अशोका के समय बनाया गया था, लेकिन इसे इनके द्वारा बनाया गया, पाया गया। और ये एक कैटेगरी था, ये शो करता था उस समय कि किस तरह से रॉयल ऑर्डर पास होता था, कोई भी राजा कैसे अपना फरमान जारी करता था, और कोई भी डिसीजन होते थे जो सोशल रिलीजियस, चाहे सोशल हो चाहे रिलीजियस हो, और या, या प्रशासनिक मैटर हो, या धार्मिक हो या सामाजिक हो या प्रशासनिक मैटर हो, और उससे ऑफिशियल और पीपल जनरल के जो भी होते थे वो चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं। तो इनमें जो जिन, जिन्होंने इनसे पढ़ा, और इसे पढ़ा किसने था पहली बार, इसे पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने। जेम्स प्रिंसेप ने, जेम्स प्रिंसेप ये, ये है, यही है जेम्स प्रिंसेप, और इन्होंने ये जेम्स प्रिंसेप ने इन्हें, इन्हें पढ़ा था। और ये जो जैसे ये जो था इंस्क्रिप्शन, इसे फिरोज शाह तुगलक ने पाया और उसके बाद इसे कहाँ पाया था इन्होंने, इन्होंने मेरठ में पाया था। फिर वहां से इन्होंने इसे हटा के दिल्ली ले गया गया और बाद में वहां के जितने भी लोग थे उनसे कहा गया, जितने भी उनके थे एम्प्लॉय, जैसे मैंने बताया कि अफगानिस्तान से कई उनके पास ट्रेवलर आते थे जिनको एम्प्लॉय कर लेते थे, पैसा देते थे, पैसों पे रख लेते थे, क्योंकि यहाँ अच्छा पैसा मिलता था, स्वर्ण मुद्रा वगैरह देते थे राजा लोग। तो वो मेरठ में ले गए, फिर वो मेरठ से दिल्ली लेके गए, अपनी राजधानी लेके गए। और फिर वहां पे क्या हुआ कि उन्हें उन्होंने कहा पंडितों से कि आप, आप इसे पढ़िए, तो पढ़िए, तो वो हुआ क्या कि वो लोग पढ़ नहीं पाए इस चीज को, वो लोग अभी तक इस चीज को समझ नहीं पाए हैं। और लेकिन बाद में अठारह सौ सैंतीस में इसे जेम्स बिशप ने समझ लिया था कि इस पे आखिर क्या लिखा है, इस पे क्या लिखा है, इस पे क्या लिखा है, ये जेम्स बिशप ने समझ लिया था अठारह सौ सैंतीस में। और अठारह सौ इसे याद रखिएगा ये कि कब समझा था, ये भी डेट ईयर भी, और ये जेम्स बिशप ये नाम भी याद रखिएगा। और ये जेम्स बिशप है कौन थे, ये एक सिविल सर्वेंट थे, ये एक सिविल सर्वेंट थे उस समय अठारह सौ सैंतीस में, इसके ईस्ट इंडिया कंपनी के, ईस्ट इंडिया कंपनी के ये सिविल सर्वेंट थे उस समय। और, और ये बंगाल के, मतलब ये जो इनका जो एरिया था वो बंगाल था, बंगाल के थे ये सिविल सर्वेंट। तो ये सारी चीजें हैं इसके बारे में। और इसके साथ ही साथ हम ये भी बता दें कि जो बाकी के इंस्क्रिप्शन है वो रिकॉर्ड किए गए हैं वो बुद्धिज्म में है, जैनिज्म में है या वैष्णव में है, इस तरह की चीजें पाई गई हैं सभी में, एक्सेट्रा चीजें पाई गई हैं जिसमें। और ये ये ऐसा नहीं है कि ये चीजें इस तरह की सिर्फ pillars पे ही हैं, ये पिलर पे होती थी, Tablets पे वगैरह पे, टैबलेट जैसे इस टाइप का कुछ टैबलेट हुआ उस टाइप में चीजें पाई गई। और साथ ही साथ ये जितने भी टेम्पल्स हैं, Images हैं, इस तरह की चीज़ें, मतलब टेम्पल पे, मंदिरों पे जो चीज़ें आज भी आप जाते हैं प्राचीन मंदिरों पे आप देखेंगे तो आप वहाँ पे तरह तरह की इस तरह की मूर्तियाँ बनी रहेंगी, इस तरह की Images बनी रहेंगी, ये सारी चीज़ें उस समय काफ़ी प्रचलन में थी। और देखिए इसमें एक चीज़ और हम बता दें आपको कि बाकी के इंस्क्रिप्शन जो है वो ये अभी भी क्या है, कई ऐसे इस तरह की इस टाइप के इंस्क्रिप्शन हैं जो कि ये बताते हैं कि राजा की अचीवमेंट क्या क्या होती थी, जब राजा का युद्ध लड़ने जाता था तो जीत के आता था, वो उसमें हमेशा अपनी अपनी क्या क्या उसने जीता ये बताता था। और इसमें सबसे आगे थे हमारे समुद्रगुप्त जी, गुप्ता साम्राज्य के राजा समुद्रगुप्त। इनके बारे में हम गुप्ता साम्राज्य में आपको डिटेल में बताएंगे। और इलाहाबाद में इनका ये पिलर इंस्क्रिप्शन, ये जो इस तरह का दिख रहा है ये इलाहाबाद में है, इलाहाबाद में ये स्थित है ये पिलर इंस्क्रिप्शन, और ये समुद्रगुप्त ने बताया। लेकिन एक चीज यहाँ पे सबसे ध्यान देने वाली बात है कि ये लोग हमेशा अपने जहां जहां इन्होंने जो जो चीजें जीती बस वही बताते थे, ये कहाँ कहाँ हार गए ये बात ये लोग नहीं बताते थे। तो ये सारी चीजें, क्योंकि देखिए अपनी हार को कोई राजा बताना नहीं चाहता है, क्योंकि उससे उसके प्रजा में उसका निगेटिव इंप्रेशन पड़ता है, जिससे कि वो उसे काफी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। तो ये सारी चीजें हैं। इसके साथ ही साथ हम आपको एक बात और बता दें बता दें अपनी तरफ से कि देखिए जो इस तरह के जिस तरह जितने भी पिलर इंस्क्रिप्शन होते थे, रिकॉर्ड होते थे, वो ज्यादातर जो है वो किसके द्वारा बनाए जाते थे, इस सारी चीज, जैसे इस चीज पे क्या लिखना है, कैसे लिखना है, इसका सारी डिजाइनिंग चीफ्स जो होते थे उस समय, और जाके प्रिंसेस को भी, राजा के जो प्रिंस होते थे, राजा के लड़के वगैरह होते थे, वो भी इस चीज में काफी इंटरेस्ट लेते थे कि अपने पिता के वो जीती हुई चीजों को लिखे। और ये काफी लैंड जमीन की या एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम की, प्रशासनिक जो व्यवस्था है उसके बारे में इस सारी चीज़ें इस पर लिखी गई हैं। और ये ज़्यादातर लिखा गया है ये Copper Plates पे, जैसे ये तो ये तो ठीक है पिलर पे लिख दिया गया, लेकिन कुछ इस टाइप के, जैसे आपको मैं दिखा दूं, जैसे ये ये Copper Plates है, तो इस टाइप के Copper Plates पे ये चीज़ें काफ़ी लिखी गई हैं, इस तरह की चीज़ें। और जैसे ये आपको मैं आपको दिखाऊं, ये आपका शिलालेख है, ये शिलालेख है, ये पत्थरों पे लिखा गया है। तो इस तरह की इस तरह की चीज़ें होती थी जो पत्थरों पे लिखी जाती थी। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ये ये पत्थर है और ये ये आपको मैं बता दूं, ये कॉपर है, ये कॉपर है, ये चीज ये कॉपर है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तब चलिए, अब क्या है कि इसमें अब मैंने आपको बता दिया कि इसमें चीफ्स वगैरह, चीफ्स होते थे जो मुख्य होते, चीफ यानी मुख्य होते थे जो और प्रिंसेस होते थे, वो इस पर लैंड की क्या उन्होंने कितना मेजरमेंट किया उसकी स्टडी लिखते थे, वहाँ के लोगों के जीवन के बारे में लिखते थे, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के बारे में लिखते थे, सामाजिक धार्मिक चीज़ें लिखते थे। Copper Plates में बाद में इसे लिखने जाने लगा। और इसके साथ ही साथ विलेजों में व्यापार कैसे होता है और जितने मॉन्क्स होते हैं वो और जितने मठ होते हैं उनका सारे ऑफिशियल रिकॉर्ड इस पर लिखा जाने लगा। और इसमें ज़्यादातर जो लैंग्वेज यूज़ की गई थी वो की गई थी प्राकृत की गई थी, प्राकृत जैसे मैंने आपको बताया प्राकृत की गई थी। और ये प्रकृति की लैंग्वेज इसको कही जाती थी क्योंकि प्राकृत लैंग्वेज से ही चीज़ें बनते बनते हुए आगे आई, तो ये प्रकृति की एक नेचर मानी जाती थी, तो प्राकृत है। उसके बाद प्राकृत है संस्कृत पे, संस्कृत में होती थी, तमिल में होती थी, तमिल है और तेलुगु, तमिल और तेलुगु, ये चार भाषाएं काफ़ी फेमस थी जिसमें जो Inscriptions होते थे वो लिखे जाते थे इस लैंग्वेज में। तो फ्रेंड्स ये सारा हमारे वीडियो में था, हमने Inscriptions के बारे में बता दिया। नेक्स्ट वीडियो हमारी आने वाली है जिसमें हम लिटरेरी सोर्सेज के बारे में बताएंगे कि कौन-कौन से चीज़ें हमें मिली हैं, साहित्यिक साहित्यिक जितने भी स्रोत हैं हमारे उस समय के, उनके बारे में बताएंगे। उसमें कितने भी किस तरह से मतलब आ, हम हिस्ट्री के बारे में जिस तरह से जानते हैं, लेकिन जितने भी ज़्यादातर पुराने समय के जो मनुस्क्रिप्ट हैं वो 400 आफ्टर डिकेट के हैं, वो सेंट्रल एशिया से लाए गए थे। इस तरह की चीज़ें हम आपको डिटेल में बताएंगे। रिलीजियस लिटरेचर और हिंद कौन कौन से है बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे काफ़ी वेदास के बारे में, एपिक्स के बारे में, पुराण के बारे में हम आपको बताएंगे। तो अगली वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा। हम चैप्टर ये टू का, ये चैप्टर टू है हमारा, चैप्टर टू का नाम है importance of ancient Indian history. Description में हम उस लिंक को डाल देंगे, आप उसे जरूर देखिएगा डिस्क्रिप्शन से नीचे से जाके। और साथ ही साथ हमको एक बुक का लिंक भी डाल देंगे जो Ancient Indian History के लिए इंपॉर्टेंट है UPSC के लिहाज से, आप उसे भी वहां से परचेस कर सकते हैं और अपने नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। तो इस इस तरह से चीज़ें आप पढ़, पढ़ाई अपनी करते रहिए। जाहिर है कि अब हमारी वीडियो आती रहेगी समय समय पे, और अभी तक हम वीडियो को नहीं ला रहे थे, लेकिन अब हम जोर शोर से लग चुके हैं इस पर। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, तो इस तरह की वीडियो आप मिस कर देंगे। और इस नंबर पे जाके आप चाहे तो व्हाट्सअप करके कोई प्रोडक्ट खरीदने परचेस करना हो तो बता सकते हैं, नहीं तो इस पर अगर आपको कोई गाइडेंस कैरियर संबंधी लेनी है तो भी आप इस नंबर पे जा सकते हैं और इस इससे जाएंगे। और इस पर एक फ़ायदा और होगा आपको, अगर आप व्हाट्सअप पे आप मैसेज कर देंगे तो आप हमारी जब भी कोई नई वीडियो अपलोड होगी तो इस पर आपको नोटिफिकेशन चला जाएगा। और बाकी चैनल तो आपने सब्सक्राइब करेंगे ही। फेसबुक है पे RichGuy पे जाके आप कोई प्रोडक्ट देख सकते हैं, हमें फॉलो कर लीजिएगा। और TYSKA हमारा एक पेज है, उसको भी आप लाइक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स अभी तक इस सारे वीडियो हमारी थी, अब अभी तक इस वीडियो में हमारे साथ अभी तक बने रहने के लिए धन्यवाद। पार्ट फोर इसका आने वाला है। धन्यवाद।